जैश्री किष्णा दोस्तों मैं हूँ नरेंदर अगरवाल और आप देख रहे हैं नरेंदर अगरवाल यूट्यूब चैनल देखिए दोस्तों हमरे देश में हिंदु धर्म में नाग यानि की साब को देव सरूप मना गया है कई पुरानों में इसका वनन है भविष्य पुरान के अनुसार नागों को पंचमी का दिन पंचमी तीथी बहुत प्रिय है और इस दिन नाग लोग में उस्सव मनाया जाता है नाग लोग की देवी है मंसा देवी मन्सा देवी के बारे में अभी इसी वीडियो में हम आगे बात करेंगे तो नागों को पंचमी का दिन बहुत ज़्यादा प्रिय है और इसी लिए स्रामण कrश्न पक्स और स्रामण सुक्ल पक्स की पंचमी को नाग पंचमी के रूप में पूरे देश में मनाया जाता है देश के कई इस्थानों पर क्रश्न पक्स की पंचमी को नाग पंचमी के रूप में मनाते हैं तो कई इस्थानों पर सुकल पक्स की पंचमी को नाग पंचमी के रूप में मनाया जाता है यानि कि स्रावन की दोनों ही नाग पंचमी के रूप में मनाई जाती है कहते हैं कि इस तीथी को जो भी व्यक्ति नागों को दूद से सिनान कराता है कच्चा दूद अरपित करता है उसके कुल में सापों से भै नहीं रहता है वैसे नाग पंचमी के दिन लोग साप की प्रतीमा नाग की प्रतीमा का पुजन करते हैं और उसे ही दूद अर्पित करते हैं और ठंडा भुजन अर्पित करते हैं यदि आप गोर से हिंदु देवी देवताओं की प्रतिमाओं को देखेंगे तस्वीरों को देखेंगे तो आपको ऐसे कई देवी देवता दिखाई देंगे जो की सर्प के साथ में है जिनके साथ में साप सर्प जरूर से है नाग है हिंदूों के देवी देवताओं का भी सापों के प्रती विशेज लगाव सरश्टी के प्रारम से ही है जैसे गी आप सेसनाक पर भगवान विश्णु जी को लेटे वए देख सकते हैं देवों के देव महादेव के गले में तो साकसात माला के रूप में सर्प विराजमान है यहां तक की माता पारवती के भी कई मंदिरों में नागों की विशेज रूप से पूजा की जाती है भगवान सीव के बड़े पुत्र कार्तिके जी के साथ में भी आप साप को देख सकते हैं जी हाँ आपको अभी तक यही मालूम होगा कि कार्तिके जी के साथ में मौर रहता है लेकिन आप गोर से देखिए साप भी रहता है तो हिंदू पुराणों में ग्रंथों में नागों को पातालोक से जोड कर देखा जाता है कहता है कि पातालोक और नाग लोक दोनों पर ही आज भी नागों का स्वामित्व है तो नाग पंचमी का दिन नागों के लिए विशेज दिन होता है और इस दिन नाग लोग की देवी नाग माता मनचा देवी की भी विशेज रुप से पूजा की जाती है धार्मिक ग्रंथों में वर्णन है मनचा देवी के संबन्द में मनचा देवी की उत्पती भगवान सीव के मस्तक्ट से मानी जाती है और इसलिए मंचा देवी महादेव सीव की पुत्री भी मानी जाती है हरिद्वार में मंचा देवी का एक बहुत ही प्रसिद और चमतकारी मंदिर इस्थित है दक्षिन भारत में भी शिवालिक परवत पर मंचा देवी का एक विशाल और भव्य मंदिर इस्थित है तो कभी हरिद्वार जाना हो तो इस मंदिर के दर्शनों के लिए जरूर जाकर आईए तो मंसा देवी समस्त मनोकामनाओ को पूर्ण करने वाली देवी मानी जाती है मंसा देवी नाग लोग के राजा नागराज वासुकी की भेहन भी मानी जाती है और ये बहुत ही प्राचीन मान्यता है कि नाग पंचमे के दिन मनसा देवी की पूर्ण स्रदा भाव से पूजा अराधना करने से जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और भक्तों की समस्त मनोकामना ये पूरी होती है ऐसे भक्त को ऐसे व्यक्ति को नाग दंस का भै कभी नहीं रहता है मनसा देवी की विस्तरत कहानी का वर्णन करने के लिए हमरी बोलिवड ने एक हिंदी फिल्म नाग पंचमी भी बनाई है तो आप उस फिलम को देख सकते हैं उसमें पूरी स्टोरी है नाग पंचमी नाम से फिलम का नाम है नाग पंचमी यूट्यूब पर आपको मिल जाएगी और हमने भी सिव पुत्री मनसा देवी पर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है यदि आप मनसा देवी के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और हमारे उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा यह आपकी सुवीदा के लिए हम छोड़ देंगे तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं तो आप नाग पंचमी पर मंसा देवी की पूजा अराधना जरूर से करें मंसा देवी हर घर में पूजी जाएगी यह बात स्वेहम भोलेनात ने उन्हें वर्दान देकर कहीं थी और कहा था कि जो भी मनचा देवी की पूजा करेगा उसकी कामना अवस्य ही पून होगी तो भोलेनात का वर्दान कभी विफल नहीं हो सकता है मनचा देवी देव के देव महादेव और माता पारवती की लाडली पुत्री है लाडली बेटी है और आप मंसा देवी के अदभुद दरसनों के लिए हरिद्वार जा सकते हैं अब आप कहेंगे कि यह वासुकी नाग की बहन कैसे हुई तो देखिए वासुकी नाग तो बगवान शिव के पुत्र है नहीं और आपको लगेगा कि फिर यह बहन कैसे हुई तो चलिए इसे भी समझ लेते हैं तो एक बार की बात है मंसा देवी भगवान सिव और माता पारवती के पास केलास आई देवी मंसा को आता हुआ देखकर बोलेनाथ के गले में नागराज वासुकी जी रहते हैं तो नागराज वासुकी जी ने भगवान सीव से प्रातना की कि है प्रभू मेरी आप से एक विनती है बोले नाथ ने कहा कहो क्या विनती है क्या बात है तो वासुकी नाग ने कहा कि भगवन मंचा देवी को आप नाग लोग भेज दीजिए क्योंकि पाताल लोग में नाग ल लोग का सामराज्य प्रदान किया और उन्हें उनकी बहन बनाया और इस तरह से मनचा देवी संपूर्ण नाग जाती की बहन बन गई और नाग माता के रूप में पूजे जाने लगी यही कारण है कि मनचा देवी को संपूर्ण नाग जाती का अधिपत्य देव माना जाता है कर सकते हैं तो प्रेम से बूलिए सभी मनोकामनाओं को पूरा करने वाली देवी मंसा देवी की जय हो तो बस इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं दोस्तों यह वीडियो यह जानकारिया आपको अच्छी लगी हो? यूश्पुल लगी हो तो करपया लाइक के बटन पर जरूर क्लिक कीजिए और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वा लेगी तो अभी सब्सक्राइब के लाल बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए तो एक नया वीडियो एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त नरेंद्र अग्रवाल फिर मिलूंगा तब तक के लिए इस्टे हैल्दी इस्टे हैपी थैंक्यों फॉर वचिंग माई वीडियो थैंक्स जै सिरी राम जै हनमान जै जै मंसा देवी जै भॉले नात